हाई दोस्तो नमस्कार मैं हूं मंढ़ेãy誌 तो आज इस वीडियो में मैं आपको आर्टिछी और सीट Maß कैसे बारें बताा ओंगा और सीटी सी रम मैं से दोनों में जून से साथ ही सामध बताता चलूंगा लुरी मिंट LENTниц thingında और working stress methods एक आपको बताओं कि मेरे इस YouTube channel में आपको RCC ड्लोइंग जो है वो दोनों method से आपको इस लेक्शरी मिलेंगे working stress method से और limited method से दोनों method से आपको मिलेगे आपको जो भी method देखना है आप YouTube पे जागे देख सकते हैं वैसे आपको दोनों ही method देखना चाहिए तो कि कोई भी competitive exam है उसमें दोनों ही method से पूछा जाता है चाया वो working stress method से हो या limited method से है इसलिए मैं दोनों ही method से RCC drawing हमें इसा बताता हूँ आपको ठीक है तो आज का जो हमारा topic है वो क्या है RCC column आज मैं column के बारे में क्यों introduction दूँगा आपको कि column क्या होता है देखे column क्या होता है एक vertical member होता है ठीक है column जब भी आप देखेंगे तो आपको एक vertical member की तरह ही दिखाई देगा और जिस पर हमेशा compressive load आता है उसे क्या बोलते हैं column बोलते हैं क्या सकते हैं column is a vertical member on which the load comes along its vertical axis is that called column तो क्या मैंने वोल आपको column is a vertical member column आपका कैसा है एक vertical member है on which the load axis जो कि वो load है जो भी load लगता है उसके axis के along हमेशा लगता है हमेशा column का जो axis होता है उसके हमेशा parallel यानि उसके समानतर हमेशा लगता है उसे क्या बोलते हैं column अगर मैं इसका figure बनाओ आपको तो क्या हो जाएगा ये column हो गया आपका ठीक है ये column हो गया ये इसका axis हो गया ये हो गया vertical axis जो कि उसके center में हो गया आपका ठीक है on which the load ये क्या हो गया आपका column का vertical axis हो गया तो अब ये देखे मैंने क्या बोला आपसे column is a vertical member column में कैसा member होता है हमेशा vertical member होगा जिस पर हमेशा जब भी इसके ऊपर से कोई load लगीगा तो बोलोड कैसा होगा vertical load होगा vertical load होगा और इस vertical axis के parallel हमेशा होगा तो on which the load axis along its column is that called column आपका तो देखे यहाँ पर load लगा हुआ है आपका पी लोड लगा है यहाँ भी लगा होसकता है यहाँ भी लगा होसकता है कहीं भी होसकता है लेकिन वो load हमेशा vertical axis के parallel ही होगा ठीक है तो यह क्या कहला गए आपका column कहला अब यह तो होगे आपका column लेकिन बात ही आती है एक सब्द मैं बता रह достаточно आपको होता है pedestal भी एक प्रकार का वर्टिकल मेंबर होता है जिस पर जो लोड लगता है उसके वर्टिकल एक्सिस के पैरलर यह वर्टिकल एनि हम कह सकते हैं कि pedestal is a वर्टिकल मेंबर on which the load comes along its वर्टिकल एक्सिस दोनों का definition सेम है दोनों में different क्या है दोनों में different यह है कि अगर इसके हम cross section क की बात करें तो मानी जी cross section इस column का यह हो गया यह भी length b है और यह भी length क्या है बी length है दोनों का size मानी जी बी है तो अगर देखिए यह इसका shape या तो square हो सकता है या rectangle हो सकता है और या तो circular हो सकता है तो एक word मैं आपको बता रहा हूं least lateral dimension least lateral dimension क्या होता है कि column के cross section का जो सबसे minimum size होता है उसे least lateral dimension कहते है least lateral dimension आपका square column में कोई भी एक side ले लेंगे उसे बोलते हैं least lateral dimension rectangle shape में अगर बात करें तो दोनों length में जो सब से कम होता है उसे बोलते हैं और circular column में जो dia half column होता है उसे बोलते है least lateral dimension तो अगर मान लेजे इस column का जो effective length है वो small l है ठीक है? small l है अगर small l और उसके least lateral dimension का ratio 3 या 3 से कम होता है यानि l upon b is less than and equal 3 this is called pedestal और यादि l upon b is greater than 3 that is called column बात सुन में है बहुत अच्छा चिर्मन आपको बताया हुआ है यह हमेशा exam में competitive exam में पुछता है यह question कि column क्या होता है pedestal क्या है होता है तो आप कहा सकते हैं कि effective length और least lateral dimension का ratio 3 से ज़्यादा होगा अगर 3 से ज़्यादा होगा तो क्या हो जाएगा column हो जाएगा और अगर 3 या 3 से कम होगा तो क्या हो जाएगा pedestal जिसे चोकी हिंदी में बोलते हैं छोटा सा चोकी टाइप बना हुआ होता है उसे क्या बोलते हैं pedestal ठीक है तो यहाँ पर इस चेप्टर में हम जो है क्यों column के बारे में study करेंगे ठीक है तो आज अब मैं अगला topic बताने जा रहा हूँ आपको classification of column classification of column बहुत अच्छा question अच्छा topic है यह इस topic में काफी चीज़े cover कर लूँगा मैं classification of column देखो तीन types based on three types का ऐसा है जिसे classified किया गया है based on loading system based on effective length and based on shape of cross section यह तीन types इसे classified करते हैं तो पहला अगर मैं बात करूँगा based on loading system अगर loading system के according देखा जाए तो column कितने type का होता है column दो type का होता है एक होता है आपका axially loaded column और एक होता है eccentrically loaded column एक्जियली loaded column and second eccentrically loaded column based on loading system के according column दो type का होता है एक होता है आपका axially loaded column और एक होता है eccentrically loaded column यह दोनों column के बारे हम देखते हैं क्या होता है जब column का जब column का मान यह column है और यह इसका vertical axis हो गया जब column पर जो load लगा हुआ है load उस column के vertical axis पे ही act करता है तो इस प्रकार के column को बोलेंगे axially loaded column कह सकते हैं जब load का जो line of action है और उस column का जो vertical axis है वो एक ही point पे आता है एक ही line से होके जाता है तो उसे कहते हैं axially loaded column अगर मान लिजिए load आपका जो है vertical axis से थोड़ा सा दूर हट करके लगता है यह मान लिजिए vertical axis हो गया column का और यहां पे load लगा हुआ है आपका यह यानि कि जो line of action है load का वो vertical axis से कुछ distance पे होता है यानि यह load आपका उसके vertical axis पे नहीं लगा हुआ है बलकि उससे दूर हट करके जा लगा हुआ है तो इस प्रकार के column को बोलते हैं eccentrically loaded column इस line of action और इस vertical axis के बीच की horizontal distance को बोलते हैं eccentricity क्या बोलते हैं eccentricity इसी को बोलते हैं इसे small इसे denote करते हैं तो बात सुरने आई आपको तो second type का हम देखते हैं based on length length के according देखा जाए तो column कितने type का होता है based on length कह सकते हैं या आप इसे effective length कह सकते हैं यह जो अगला मैं बताने जा रहा हूं यह बहुत exam में पूछता है तो based on effective length के according देखा जाए तो column दो type का होता है short column and long column तो पहला क्या होता है आपका short column अब short column क्या होता है जब effective length of column effective length of column and least lateral dimension का ratio least lateral dimension को चलिए मैं मान लेता हूं B का ratio अगर यह 12 से कम होता है तो हम कहेंगे short column है अगर effective length or least lateral dimension का ratio 12 से कम होता है तो यह क्या हो जाएगा short column अगर इनका ratio 12 यह 12 से अधिक होता है तो उसे कहेंगे long column effective length and least lateral dimension B का ratio 12 यह 12 से अधिक होता है ठीक है तो कह सकते है the ratio of effective length to the least lateral dimension is greater than and equal 12 तो that is called long column and less होगा तो क्या हो जाएगा short column आपका ठीक है तो यह हो गया यह दोनों question अकसर examों में जाद तर पूछ लेता है competitive examों में और बच्चा बहुत confused हो जाता है ठीक है अब मैं बात करता हूं based on end condition उसके जो end condition है उसके according column कितने types का होता है चलिए उसको देखते हैं number third point की बात करते हैं based on end condition end condition ठीक है तो इसके लिए देखिए यह चार type का column होता है क्या क्या होता है first आपका जो column है उसका जो end condition है अगर आप देखेंगे तो चार types के हो सकता है यहां पे जो मैं आपको RCC column में बताऊंगा first यह होगा उसका जो एक end point है वो हींड होगा और second भी हिंड होगा तो हम कह सकते हैं कि both ends are hinged ठीक है इस हिंड को ही क्या बोलते है pinned भी बोलते है second हो सकता है आपका one end इसका एक end यह SM पहले लिख देते हैं कि both ends are fixed जब दोनों end उसके क्या कर दिया जाए fixed कर दिया जाए third एक end तो इसका fixed कर दिया जाए and other जो second वाला end है उसका and उसे क्या की जा other end free कर दिया जाए एक तो fixed कर दिया गया और दूसरा क्या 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 गया free कर दिया गया उसे and last one ends are hinged एक तो hinged कर दिया गया and other fixed कर दिया गया यह चार टाइप का होता है तो मैं आपको बता दूँ effective length depend करता है हम ऐसा इस end condition पे तो मैं यहां से effective length का निकालने का formula भी आपको बता दे रहा हूं एक ऐसे column बना लेते हैं अगर मान लिजिये if effective length is effective length को मैंने मान लिया a small l and actual length जो उसका है उसे मान लिया मैंने capital L उसे मान लिया मैंने क्या capital L तो effective length निकालने का formula क्या होता है यहां पर मैं effective length निकालने का formula बता दे रहा हूं और यह हो जागा आपका end condition अगर आपका both end are healed होगा तो जो आपका small l निकालेंगे small l is equal to capital L यहनि actual length effective length के क्या होगा equal होगा अगर आपका both end are fixed होगा तब small l is equal to 0.65 into L हो जाएगा अगर one end are fixed and other end is free तब l is equal to क्या हो जाएगा 2 into L हो जाएगा one end are healed and other fixed अगर है तो L is equal to 0.80 L यह चारो इतना important है कि हमेशा competitive exam में यह हमेशा पूशता रहता है यह आपको मालूम होना चाहिए ठीक है तो यह तो रहा आपका classification of column classification of column देखा जाए तो तीन टाइप से classify किया गया है based on condition, based on loading system based on effective length and based on end condition इसके according column को टीन टाइप से classify किया गया है ठीक है तो अब अगला topic में बताता है कुछ terms in, यहाँ पर जो terms कुछ column में यूज होने वाले हैं उसके बारे में discuss करते हैं जैसे मैं बात करूँ effective length क्या होता है actual length क्या होता है slenderness ratio क्या होता है least lateral dimension क्या होता है इन सब के बारे में discuss करते हैं चलिए देखिए short column का जो strength होता है long column से हमेशा जादा होता है क्यों जादा होता है क्योंकि short column जो होता है वो buckling में फेल नहीं होता वो हमेशा crushing load से फेल होता है चलिए इसके बारे मैं आगे lecture में discuss करूँगा दोनों में compare बताऊंगे आपको और देखिए अगर आपको अच्छे तरीके से ये lecture समझ में आ रहा है अगर आप तो इस वीडियो को जरूर आप like कर देंगे आप देखते तो रहते हैं like कर दिया करेंगे और इसे last में जो है मैं उसका reply जरूर दूँगा और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो उसे कर लीजिए जिससे मैं जितना भी RCC यानि RCC होया कोई भी subject है civil engineer की जितने भी उससे related subject है वो मैं one by one सभी subject का वीडियो आपको इस YouTube चैनल पे जरूर अपलोड करूँगा तो यहां से आपको हर एक subject का वीडियो मिलेगा तो जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका जो notification है आपके पास सबसे पहले आजाए तो आप क्या करेंगे subscribe करने के बाद उसका जो bell icon है उसे आप जरूर प्रेस कर देंगे तभी आपको notification तुरंट अपलोड करते ही मिल जाएगा ठीक है तो इस चीज़ को आप जो घ्यान देंगे तो मैं बात करता हूँ अब actual length of column क्या होता है अगर हिंदी में बात करें देखें कुछ हिंदी medium के students भी हैं डिप्लोमा लेवल के बच्चे होते हैं उनके लिए भी वैसे मैं यह कोऊँगा कि आप हिंदी में नहीं पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि इसके जो technical word होते हैं वो सब English में ही आप देखेंगे अब इसको हिंदी में वैसे बोलते हैं वास्तरिक लंबाई तो आप हिंदी में नहीं जाएंगे तो ज्यादा ही अच्छा होगा इंग्रिस में प्रेक्टिस कीजिए तो वो सही रहेगा तो हिंदी रहने ही देते हैं actual length होगे आपका actual length क्या होता है जो column का actual लंबाई है जो column का actual लंबाई उसे क्या बोलेंगे actual length बोलेंगे तो मैं कह सकता हूँ the unsupported length of a column is the clear length या actual length कह सकते है the unsupported length the unsupported length of a column is actual length कह सकते है बाद सौन में आईगी नहीं आपको the unsupported length of a column देखिए मैं आपको बता दू कि जैसे मान लिजी आपका ये column हो गया ठीक है यहाँ पर इसका end fixed कर दिया गया है और यहाँ भी fixed कर दिया गया है ठीक है तो ये जो actual length है आपका यहाँ से लेकिए यहाँ तक यह क्या हो जाएगा यह आपका हुआ actual length हो जाएगा बात सोनिया आई की नहीं unsupported unsupported का मतलब क्या है column का कुछ लंबाई क्या है support किया गया है नीचे भी support हो सकता है कुछ आपका उपर slab में भी support है तो unsupported जो support नहीं है जितना आपको length दिखाई दे रहा है वो क्या हो जाएगा आपका actual length of column it is denoted by capital L बात सुनिया ही याणि आप कह सकते हैं सीधा सीधा सब्दों में कि जो आपका column का actual height है उसी को बोलते हैं क्या actual length of column या clear length of column अब मैं बात करूँगा effective length का effective का मतलब होता effect effect सब्द से आप पहचान कर सकते हैं कि जब इस पर मान लिजे कोई load लगेगा तो इसका length क्या होगा कुछ length में इसका buckling होगा ऐसा नहीं है या कि आपका यह पूरा जितना लंबाई है capital L उस पूरे लंबाई में effect हो जाएगा ऐसा नहीं है बोट depend करेगा आपका end condition पे कि उसके end condition कैसे है फ्री एक fixed या पिन कैसे है उस पे depend करेगा अगर मैं यहीं पे बात करूँगा तो इसका buckling कैसे होगा देखिए ऐसा नहीं कि आपका यहां से लेकर यहां तक पूरा buckle कर जाएगा ऐसा नहीं है यह column आपका कुछी इस प्रकार से buckle होगा ऐसे बात सुझ में आई की नहीं आपको इस प्रकार से buckle कर जाएगा तो यह जो length है आपका यह कहलाएगा a small l तो हम कह सकते हैं कि जितने length में buckling होता है उसी length को बोलते है effective length of column या एक सब्द आता है point of counter flexor तो column के case में हमेशा दो point of counter flexor होता है एक point आपका यह होता है और दूसरा point यह होता है इन दोनों point के बीच की जो vertical distance होता है यह एनि vertical distance between points of counter flexor is called effective length ठीक है यह यह भी कह सकते हैं कि जितने length में उसमें क्या होता है buckling होता है effect होता है उसे क्या बोलते है effective length तो दो definition होता है तीसा definition एक वर सुनिये कि यहाँ पे जो moment होता है वो zero होता है यहाँ भी moment क्या होता है 0 होता है तो दोनों points जहां पर moment 0 होता है उनके बीच की जो vertical distance होता है उसे क्या बोलते है effective length तो मैं कह सकता हूँ the effective length of a column is defined as the effective length of a column is defined as यानि कि हम effective length को इस प्रकार define कर सकते है कि that column which takes parts in buckling ठीक है तो column का वह length वह part जो किस में होता है buckling में होता है उसे क्या बोलते है effective length it is denoted by a small l ठीक है बात सब्सक्राइब आई अब मैं बात करूंगा कि least lateral dimension क्या होता है इसको मैंने just अब भी discuss किया हुआ है आप से फिरेक फिरेक बार बता देता हूँ लेटरल डाइमेंशन क्या होता है column के cross section का जो minimum size होता है उसे क्या बोलते है least lateral dimension अगर हम square के लिए बात करें और square का size माने जी क्या है यह दोनों भी है यह भी length भी है आपका यह भी लेंथ भी है तो भी क्या हो जागए आपका LLD least lateral dimension अगर मैं बात करूँ for circular column की तो circular column में क्या होता है कि यह इसका डाया डाया समय सेम होता है तो D क्या हो जाएगा LLD least lateral dimension अगर मैं rectangle की बात करूँ तो मान लेजिए आपका यह length आपका मान लेजिए है L है L नहीं इसको कुछ और length लेजिए मान लो X है और यह length Y है तो X क्या है X की length जादा है Y की length कम है तो मान लेजिए Y की length अगर यह कम है यह minimum अगर है आपका तो Y क्या हो जाएगा आपका मान लेजिए 300 mm का length है यह 200 mm का length है तो यह length कम है तो Y क्या हो जाएगा LLD least lateral dimension बात समय आई चलिए अगला topic भी आते हैं नंबर फोर सिलेंडरनेस रेशियो या least lateral of gyration की बात करते हैं पहले least lateral of gyration इसको मैंने small bit किया है और least lateral dimension को R से डिनोट करता हूँ R का formula क्या होता है R is equal to under root I upon A यह formula होता है least lateral of gyration का under root I upon A where I is equal to क्या I हम कहते है moment of inertia I होता है आपका moment of inertia वैसे मैंने आपको बताया हुआ है पिछले सोम में lecture में कि रेक्टेंगल के लिए bd cube upon me 12 या db cube upon me 12 होता है pi d की power 4 upon me 64 circular के लिए होता है लेकिन यहाँ पर concrete यह Rcc column है तो यहाँ पर concrete और steel दोनों क्या है mixed है तो उसके equivalent बनाने के लिए यहाँ पर जो आपका moment of inertia I लिया गया है वो क्या होता है I is equal to bd cube upon me 12 plus m minus 1 into as into y यह आप यह किसके लिए है यह rectangle के लिए है for rectangle के लिए यह हमेशा competitive exam में आता है आप याद रखेंगे कि column के case में अगर rectangle shape में है तो उसका moment of inertia क्या होता है बहुत important चीज है यह bd cube upon me 12 में plus m minus 1 into as into y square ठीक है यह LSM के case में मैंने लिखा हुआ है क्योंकि m क्या है आपका modular ratio है आपका यह b और d आप जानते है size of rectangle beam है b है आपका उसका breadth d है उसका depth as क्या है area of steel है y क्या है उस area के center से उसके जो neutral axis है उसके वहाँ तक का distance है और circular की अगर मैं बात करूँ तो i is equal to pi d की power 4 upon me 64 plus m minus 1 into as into y square यह formula है क्यों formula मैंने आपको बता दिया वैसे आपको इतना ही याद रखना कि r is equal to i upon me यह होता है ठीक है चलिए अब मैं बात करता हूँ slenderness ratio का slenderness ratio इसे sr से denote करते हैं अब यह क्या होता है slenderness ratio ratio of effective length to the least radius of gyration is called slenderness ratio तो मैं कह सकता हूँ कि slenderness ratio sr क्या होता है effective length lef कह सकते है क्यों यह स्मॉलल कह सकते है effective length and least lateral of gyration दोनों का ratio क्या कहलाता है slenderness ratio लेकिन column के case में column के case में क्या होता है effective length and least lateral dimension इसका जो ratio होता है वो कहलाता है slenderness ratio यह दोनों ही formula आपके हो गए column के case में जो least lateral radius of variation होता है उसके स्थान पे हम ले लेते हैं क्या ले लेते हैं least lateral dimension इसलिए आपको यहाँ पे r निकालने की कोई आओ सकता नहीं परेगी बोट तो मैंने आपको formula बता दिया बस यहाँ पर अगला point पे मैं चलता हूँ slenderness ratio हो गया आपका अब कुछ reinforcement के बारे में देख लेते हैं तो यहाँ पर देखिए दो type का reinforcement provide किया जाता है एक होता है vertical main bar और दूसरा होता है tie bar अगर reinforcement की बात करें हम तो जो इसका main bar है vertical main bar जो डाला गया है इस प्रकार से मैं इसका figure बना दूँ आपको मान देखिए यह column है आपका ठीक है तो यहाँ पर vertical bar provide किया गया है यहाँ पर किया गया है यहाँ पर बीच में किया गया है और इसे बोलते है tie bar ठीक है तो यह बार कौन सा बार कहलाएगा main bar है आपका यह हो गया यह यह और यह इन तीनों को बोलते हैं क्या vertical main इसका डाया कितना होना चाहिए इसका minimum question में आता exam में कि minimum डाया of main bar in column कितना होना चाहिए 12 mm होना चाहिए 12 mm से लेके 50 mm तक के डाया का हम यहाँ पर यूज करते हैं ठीक है minimum कितना होना चाहिए maximum depend करेगा उसके load पे जितना load ज़्यादा लगेगा उतना हम reinforcement बढ़ा देंगे लेकि minimum कितना होगा minimum कि अगर हम बात करें तो minimum में क्या हो जागा आपका minimum number 4 कब होगा अगर square और rectangle column है तो हमेशा होगा 4 हो जाएगा आपका square के लिए और rectangle के लिए ठीक है minimum नंबर आफ बार इनी कॉलम square और rectangle shape के लिए चार होना चाहिए और 6 minimum होना चाहिए किसके लिए circular के लिए ठीक है इससे कम नहीं होना चाहिए अब मैं बात करता हूँ cover का cover बहुत important चीज है इसका cover कितना होना तो कॉलम में जो cover होता है 40 mm या dia of main bar इन दोनों में जो maximum value होता है वो कहलाता है cover आपका तो मैं कह सकता हूँ कि 40 mm और dia of main bar बहुत important चीज है ये cover का अक्सर हमेशा एक्जाम में पूछता है 40 mm या dia of main bar इसमें जो maximum value होता है वो कहलाता है क्या cover और दो point में बता दे रहा हूँ आप ऐसे लिख लीजिए अगर माल लीजिए size column का size 200 mm से कम है या 200 mm तक है तो आप उसका जो cover है 25 mm provide कर सकते है ठीक है कितना करेंगे 25 mm जब 200 से कम हो तो जब वहाँ पर 12 mm का अगर still bar provide किया गया है तब ठीक है दूसरा चीज़ अगर मालिजिए जहां कहीं water में या fire या आग में आग में या पानी में अगर वहाँ पर आप still bar provide करते हैं के लिए तो वहाँ पर आप 50 mm provide करेंगे cover कितना 50 mm करेंगे इस चीज़ को आप याद रखेंगे और जो नीचे हम column जो भी vertical bar provide करेंगे उनका जो horizontal distance होगा वो कभी भी 300 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए यह बहुत important चीज़ मैंने आपको बताया कि हमेशा 300 mm से ज़्यादा कभी भी होनी नहीं चाहिए तो मैं कह सकता हूँ minimum spacing जो है minimum spacing of vertical bar is not greater than 300 mm 300 mm से ज़्यादा spacing नहीं होना चाहिए एक बात और मैं आपको बताऊँ कि column में minimum या maximum कितना percent provide करते हैं इस main bar की बात करें तो 0.8% से ले करके 4% तक provide करते कई बार exam में पूछा ये question वैसे वहाँ पर अगर आपके पास option में देता है 0.8% से ले के 6% तक तो आप इस पर टिक करेंगे लेकिन 6% ज़्यादा हो जाता है वहाँ पर हमें vibrator चलाने में column में बहुत problem होती है जब ज़्यादा वहाँ पर हमें steel bar provide कर देते हैं तो इसलिए ज़्यादा problem होने के वज़द से वहाँ पर हम कितना उच करते हैं 4% लेकिन जहाँ पर नीचे का column और उपर का column जहाँ पर दोनों मिलता है वहाँ पर जो maximum reinforcement हो जाता है वह कितना होना चाहिए 6% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए इसलिए मैं यहाँ पर लिखा हूँ कि 0.8% से लेकर के 6% तक ही provide करते हैं अब बात आती है इसके type bar की तो type bar के लिए मैं अगला lecture में आपको बताऊंगा क्योंकि वहाँ पर type bar का मैं बताऊंगा क्या होना चाहिए क्या उनका spacing होना चाहिए उसका design में पूरा अगले वीडियो में बताऊंगा आपको लेकिन एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ जब मैं आपको classification आप column बता रहा था तो वहाँ पर मैंने आपको तीन types के बता रहा है एक based on loading system based on effective length उसके बाल मैंने आपको बता दिया based on end condition based on end condition कह भी सकते हैं और या तो उसे आप एक अलग topic से भी पढ़ सकते हैं आपका वो एक अलग terms हो गया आपका या end condition भी है आपका column ऐसा नहीं है लेकिन एक types का और आता है आपका based on shape of cross section ये भी आप इसको फोर्थ नंबर कह सकते हैं उसी में इसे add कर देंगे आप based on shape of cross section column का जो shape होता है वो आपका square हो सकता है rectangle हो सकता है circular हो सकता है आपका लेकते चलता हूं मैं square rectangle circular octagonal hexagonal ये सब भी होता है न ठीक है 1,2,3,4,5,6 octagonal भी ऐसे होता है ठीक है ठीक है ठीक तो ये based on shape of cross section है ठीक है दोस्तों तो फिर मैं मिलूँगा इस RCC column के अभी नहे lecture में आपको वहां पर मैं क्या बताऊंगा भी आपको टाई बार का design करना बताऊंगा फिर strength निकालना बताऊंगा LSM method और WSM method दोनों method से मैं आपको बताऊंगा अगर आपको column अच्छे से prepare करना है तो मेरा इस YouTube चैनल पर आप जाएंगे आपको column के सभी videos lecture आपको वहां पर मिल जाएगा ठीक है तो आप लोग मेरे इस YouTube चैनल से जूरे रहिए और आपको नए नए lecture पूरा मिलता रहेगा हर एक subject का और कुछ काफी अच्छे-च्छे point भी मैं आपको बताऊंगा आप चाहे subjective तयारी कीजिए या उसको objective कीजिए आपको हर एक प्रकार से वहां पर lecture provided मिलेगा तो ठीक है फिर मैं मिलता हूँ next वीडियो में अगर अभी तक आपने इसको like नहीं किया वीडियो को तो like कर देंगे और इसे ज्यादा ज्यादा share करेंगे और चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लेंगे चैनल का नाम है target history point